Hello Hello Friends, तो कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SSRD Vlogger में। तो फ्रेंड्स, यादों को भुलाने में कुछ देर तो लगती है कि यादों को भुलाने में कुछ देर तो लगती है, आँखों को सुलाने में कुछ देर तो लगती है। किसी शख्स को भुला देना इतना आसान नहीं होता कि किसी शख्स को भुला देना इतना भी आसान नहीं होता, दिल को समझाने में कुछ देर तो लगती है। तो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये है सात जनवरी का, जिस दिन हम लोग शुगर मिल के रास्ते से गए थे। तो उधर से होते हुए हम लोग थोड़ा सा नगेटा रोड पे भी गए थे। गुप्ता जी को थोड़ा सा काम था तो वहीं पे नगेटा रोड पे ये पड़ता है बेलाताली पार्क। तो हम पहुंच चुके हैं बेलाताली पार्क और इसका पूरा वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, पूरा वीडियो बना चुकी हूँ, दिखा चुकी हूँ। और बेलाताली के ठीक सामने है शेखर होटल। तो ऐसा कुछ व्यू आता है यहाँ का। तो यहाँ पे आए तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा यहाँ का भी शूट कर लेते हैं, बाकी दिखा तो मैं पूरा चुकी हूँ, लेकिन अब आए हैं तो थोड़ा बहुत शूट करना तो बनता ही है। और ये देखिए लोग बोटिंग भी कर रहे हैं और ज़्यादा भीड़ नहीं थी क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है इसमें ना, तो लोग बाहर ज़्यादा नहीं जा रहे हैं, तो बहुत कम ही लोग थे यहाँ पे। और ये चारों तरफ से मैंने दिखाया थोड़ी सी हरियाली, पेड़ पौधे और थोड़े से साइड में झूले भी लगे हैं, ज़्यादा नहीं लगे हैं लेकिन हाँ थोड़े बहुत हैं। जिनको वोटिंग एंजॉय करना होता है वो आते हैं, बच्चों को अपने झूले वगैरह झूलने होते हैं तो थोड़ा बहुत अपना टहल लेते हैं, घूम लेते हैं। और यहाँ की जो ब्यूटी है ये है मछलियाँ, तो आप भी देखिए। तो बस ज़्यादा कुछ इधर नहीं है दिखाने को, बस ये थोड़ा सा सामने का मैंने कैप्चर किया टहलते टहलते, जो कि सामने से बिल्कुल शेखर होटल दिखाई पड़ता है। मतलब शेखर होटल और बेलाताली का जो गेट है बिल्कुल आमने सामने पड़ता है, ऐसा कुछ यहाँ का व्यू आता है। और ये देखिए बदके, तो यहाँ पे बदके भी हैं, मछलियाँ भी हैं, तो अपने जो लोग मछलियों को खाना खिलाना होता है वो आ जाते हैं, बदकों को भी थोड़ा बहुत डाल देते हैं खाने को। तो बदके पहले थोड़ी थी, अब ज़्यादा हो गई, तो ऐसा कुछ यहाँ का व्यू आता है। तो बस ज़्यादा देर नहीं रुके, थोड़ी देर ही यहाँ पे रुके थे, बस चलते चलते शूट कर लिया, बस निकल लिए यहाँ से। अब जा रहे हैं घर की तरफ। तो नगेटा रोड से होते हुए जो जो भी मतलब रास्ते में पड़ेगा मैं आपको कैप्चर करके दिखाती रहूँगी। और रास्ते में पड़ा था मतलब नगेटा रोड, नगेटा रोड पे पड़ता है सम्मी हलवाई, तो उनकी भी मतलब शॉप पड़ती है, तो मैंने वहाँ का भी शूट किया। और गुप्ता जी लेने गए थे, जो चीज़ लेने गए थे वो चीज़ उनकी शॉप पे मिली नहीं, तो फिर वापस आ गए। क्या करते, क्योंकि ज़्यादा कुछ तो हम लोग खा भी नहीं सकते, कुछ खाते भी नहीं <laughs> तो ले, लेते क्या लेते, तो जो चीज़ लेने गए थे वो मिली नहीं, तो कोई बात नहीं। तो ये देखिए अंदर का कुछ इस तरीके से भीड़ थी तो मैं अंदर नहीं गई, क्योंकि गुप्ता जी होता ना थोड़ा बहुत नहीं पसंद होता है भीड़ में जाना। कि मैं जाऊँ तो मैं बाहर से ही थोड़ा बहुत मैंने शूट किया, ऐसा कुछ। और आपको पसंद आया हो बस लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। बस वहाँ से वापस आते हुए बीच में पड़ेगा अभी सिद्धार्थ होटल, थोड़ा सा दिखाएँगे बाहर से आपको चलते चलते। बस ऐसा कुछ रास्ते का व्यू आता है, जो चीज़ें मुझे पता रहती है वो मैं आपको बताती रहती हूँ। तो ये है सिद्धार्थ पैलेस यानी कि सिद्धार्थ होटल, जो कि नगेटा रोड पर पड़ता है। इसके बाद थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो पड़ेगा जिंदपी चौराहा। जिंदपी चौराहे से आती है हमारी कैनाल रोड आ जाती है बस।
The next day.
और ये है Friends अगले दिन की सुबह की शूटिंग। तो पीछे थोड़े से पपीज़ हैं तो वो आपस में खेल रहे थे, तो मैं छत पे गई थी ना तो इनको भी कैप्चर किया। देखा ये मस्ती कर रहे हैं तो फिर इनको कैप्चर कर लिया, मतलब देखने में अच्छे लग रहे थे, इनकी मस्ती जो कर रहे थे छोटे छोटे से थे। तो सैटरडे की घूमने के बाद जब हम आए थे तब बथुआ के पराठे बनाए थे, वो तो मैंने आपको सारा कुछ दिखाया। और ये है अगले दिन की सुबह की शुरुआत। तो आज बना रही हूँ कटहल की सब्जी। तो आप देखिए कटहल की सब्जी किस तरीके से बनाते हैं। तो मैं इस तरीके मैं दिखाने का मतलब ये था मेरा कि बहुत लोग कटहल की सब्जी नहीं बनाते हैं। क्यों नहीं बनाते हैं? क्योंकि जब वो छीलते हैं ना तो उनके हाथों में चिपचिपा चिपचिपा जो सफ़ेद सफ़ेद इसका दूध निकलता है ना वो लग जाता है। मतलब मुझसे बोला भी बहुत लोगों ने ऐसे कि मैं कटहल की सब्जी नहीं बनाती हूँ कि मतलब दूध लग जाता है तो हाथ गंदे गंदे लगने लगते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं होता है। आप सरसों का तेल अच्छे से हाथों में लगाइए और कटहल के जो पीस होते हैं ना उन पर लगा दीजिए, बिल्कुल भी हाथ में नहीं लगता। ये देखिए बिल्कुल भी हाथ में। अब मैं पूरा वीडियो भी बना चुकी हूँ इस तरीके से कटहल किस तरीके से हम छीलें ताकि हमारे हाथ गंदे ना हो। और कटहल को छीलने काटने के बाद अच्छे से इसको पानी से वॉश कर लिया, मैं धुल लिया है। उसके बाद ये मसाला भी तैयार कर लिया है, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च और एक टमाटर। तो मैं ऐसे ही बनाती हूँ इसका मसाला, एक टमाटर डालती हूँ, ज़्यादा नहीं डालती हूँ, बस केवल टेस्ट के लिए एक टमाटर। और अब इसके बाद क्या करेंगे, कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा तेल, इसी में क्या करेंगे कटहल को फ्राई कर लेंगे, मतलब भून लेंगे हल्का सा। तो ये देखिए इस तरीके से प्लेट में इसलिए ढकती हूँ ना ताकि जो पानी की चींटें होती है ना, सब्जी धुलते हैं तो पानी रहता है उसमें, तो इसीलिए मैं ढक के इसको भून लेती हूँ। तो अच्छे से भून, आलू को भी मैं ढक के ही भूनती हूँ, मतलब जो जितनी भी भूनने वाली सब्जी होती है ना मैं ढक के ही भूनती हूँ तो अच्छे से भून जाती है। और कटहल को भूनने के बाद इसको निकाल लिया अलग बर्तन में और फिर चढ़ाया कुकर। कुकर में फिर से तेल डाला, तो एक चम्मच तेल डाला, इसमें डाला है थोड़ी सी मेथी डाली, मेथी के दाने जो होते हैं ना, दाने वाली मेथी डाली है। इसके बाद डाला है काश्मीरी मिर्च कलर के लिए, क्योंकि मैंने हरी मिर्च डाली है ना मसाले में और लाल मिर्च अलग से नहीं डाली है, क्योंकि हरी मिर्च जो है पड़ी है ना मतलब भर की तीखी हो जाएगी सब्जी, इसलिए मैंने लाल मिर्च नहीं डाली है, केवल काश्मीरी मिर्च डाली कलर के लिए। था प्याज, लहसुन, टमाटर और मिर्च जो पेस्ट, उसी में थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी धनिया पाउडर डाल के इसको अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद डाल देंगे नमक। फिर जो हमने कटहल जो है ना, मतलब भूनने का तरीका तो सबको पता रहता है कि जब तक तेल छूट ना छूटे तब तक मसाले को भूनना ही भूनना है। मसाला अच्छे से भूनना ज़रूरी होता है कि कोई भी सब्जी बनाए हम। तो उसके बाद कटहल को भी थोड़ा सा भून लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए इस तरीके से अच्छे से, मतलब भून जाना चाहिए। जो मसाला है ना वो पूरी जो सब्जी है हमारी उसमें एब्जॉर्ब हो जाए, मतलब सोख कर ले मसाला, ऐसा कुछ रहता है। और उसके बाद डाला थोड़ा सा गरम मसाला और पानी डाल दिया ग्रेवी के लिए। ग्रेवी आप अपने हिसाब से डालें जैसी आपको पसंद हो, थिक पतली जैसी भी आप खाना पसंद करते हो।
और उसके बाद पानी डाल के इसको ढक्कन लगा के दो सीटी आने तक इसको पका लेंगे। कटहल हमारा अच्छे से पक गया है, ये देखिए खोल के दिखाते हैं।
दवा दारू का इंतजाम कर दिया। दारू का भी आपके पानी का इंतजाम कर दिया।
तो अभी जो आप वॉइस सुन रहे थे ना, ये मोबाइल पे एक वीडियो चल रही थी तो इस तरीके से वीडियो चलती रहती है तो मैं इसी वजह से ना वॉइस नहीं कर पाती, जिसकी वजह से मुझे अलग से वॉइस देनी पड़ती है। शायद आप लोग भी ऐसे बनाते होंगे, कुछ खास नहीं बनाया है, लेकिन शेयर कर दिया। और ये था आज का वीडियो, अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।